हेलो दोस्तों, अगर आप भी मोटी चोटी चैलेंज लेना चाहते हैं तो आज की रेमेडी आपके बालों के लिए कमाल कर सकती है। जी हाँ, इसी पावरफुल रेमेडी का इस्तेमाल करने के बाद जो मेरे बालों की डेंसिटी है वो डे बाय डे इंक्रीज़ हो रही है। यहाँ पर आप मेरी चोटी देख सकते हैं। अगर आप भी अपने बालों को लंबा, मोटा, घना बनाना चाहते हैं तो प्लीज़ एक बार इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेमेडी आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देने में हेल्प करेगी, क्योंकि इसी रेमेडी का इस्तेमाल करने के बाद मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं, तो आपको भी डेफिनेटली मिलेंगे। अगर आपकी मांग इस तरह से चौड़ी हो गई है तो इस मांग को भी आप दोबारा से रीग्रो कर सकते हैं। अगर आपको बहुत सारा हेयर फॉल हो रहा है तो आपका हेयर फॉल कंट्रोल हो जाएगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई, रफ और डैमेज रहते हैं, यानी रूखे और बेजान बाल हैं, तो उन बालों को ये स्मूथ, सिल्की, शाइनी बनाने में बहुत हेल्प करेगी ये रेमेडी। आपने बिल्कुल वैसे ही बनाना है जैसे आगे वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आप सेम इसको वैसे ही बनाएंगे तो ये आपको डेफिनेटली बहुत अमेजिंग रिजल्ट देने में हेल्प करेगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को भी ज़रूर लाइक करें। तो आइए अब इस अमेजिंग से हेयर पैक को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पे जो सबसे पहले चीज़ आप लेंगे वो है मेथी दाना। मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून मेथी दाना लिया है और उसे रात भर भीगने के लिए रख दिया है। यहाँ पे मेथी दाना को आपने अपने बालों के अकॉर्डिंग लेना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा मेथी दाना है वो अच्छे से भीग चुका है। इस मेथी दाना पानी को आप हेयर टोनर की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यह आपको बहुत अमेजिंग रिजल्ट देगा, हेयर फॉल को कंट्रोल करेगा और आपके बालों को सिल्की स्मूथ शाइनी बनाने में बहुत हेल्प करेगा। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट चीज़ आप लेंगे वो है अनियन यानी प्याज। यहाँ पर आपने एक से दो मीडियम साइज़ के अनियन को लेकर अच्छे से धोकर साफ करके चॉप कर लेना है। अनियन आपके बालों की डेंसिटी को तेज़ी से इंप्रूव करने में बहुत हेल्प करता है, आपके हेयर फॉल को भी कंट्रोल करता है। ये अनियन और मेथी दाना कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करने के बाद जो मेरे बालों की डेंसिटी है वो बहुत इंक्रीज़ हो रही है। तो यहाँ पर प्लीज़ अनियन को ज़रूर यूज़ कीजिएगा। अब बारी आती है जो तीसरी चीज़ यहाँ पर आप लेंगे वो है आपका करी लीव्स। करी लीव्स आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करता है और आपके सफ़ेद बालों को वापस से काला करने में हेल्प करता है। तो मैंने यहाँ पर मुट्ठी भर के करीब फ्रेश करी लीव्स को लिया है, आप चाहें तो पाउडर भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर इन सारी चीज़ों को आपने अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा हेयर मास्क है वो अब पिस के रेडी है। इस हेयर मास्क का एप्लीकेशन आपने हफ्ते में सिर्फ एक बार करना है, इससे ज़्यादा बार ना करें और कम से कम तीन से चार महीने तक अप्लाई करें इस हेयर मास्क को। ये बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देगा आपको, क्योंकि इसी का इस्तेमाल करने के बाद मुझे बहुत अमेजिंग रिजल्ट मिले हैं, तो आपको भी डेफिनेटली मिलेंगे। इस हेयर मास्क को आपने अपने बालों की जड़ों में लगाना है और पूरे हेयर लेंथ पे भी अप्लाई करना है। एक से दो घंटा अपने स्कैल्प में रखने के बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं और इसी तरह से रेगुलर फॉलो करें इसको। और अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो उसे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और अगर आपने अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.